अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी दही बड़े की रेसिपी। दही बड़ा बनाना तो सभी को आता है, पर छोटी छोटी दिक्कतें हैं, जैसे कि कई बार अच्छे से फूलते नहीं और अगर फूल भी जाए तो अंदर से गांठें पड़ जाती हैं। साथ ही मैं बहुत ही ख़ास मसाला शेयर करूंगी जिससे आपके दही बड़े बहुत ही लाजवाब बनेंगे। तो आप एक बार मेरे मेथड को फॉलो करके बनाइए, आपके दही बड़े एकदम सॉफ्ट और जालीदार बनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने 1 कप धुली हुई उड़द की दाल ली है, जिसको माश की दाल भी कहते हैं। अच्छे से धोकर इसे हमने रात भर के लिए भिगा दिया था। अब ये बहुत अच्छे से फूल गई है। अगर आप रात भर ना भिगाना चाहें तो 4 से 5 घंटा हल्के गुनगुने पानी में भिगा दीजिए। अब इसको एक छन्ने में रखकर सारा पानी निकाल देंगे। ग्राइंडर जार में डालकर इसको हल्का सा दरदरा सूजी के जैसा दानेदार पीसेंगे, पेस्ट नहीं बनाना है। 1 कप दाल पीसने के लिए हमने 1/4 कप पानी का इस्तेमाल किया है। दाल को पीसकर हमने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक बारीक कटी हरी मिर्च, 1/4 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, 1/4 टीस्पून काला नमक डालेंगे, 1/4 टीस्पून ज़ीरे का पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा अदरक क्रश करके डाल सकते हैं। अब इसको एक ही डायरेक्शन में कम से कम 8 से 10 मिनट तक फेंटेंगे। 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे। आप इसको जितना फेंटेंगे ये उतना ही फ्लफ़ी होता जाएगा और इसका कलर भी चेंज होकर वाइट हो जाएगा। जितनी क्वांटिटी हमने ली थी ना, उसका दुगना हो जाएगा। बैटर को ज़्यादा थिक नहीं करना है और ना ज़्यादा पतला करना है, क्योंकि अगर बैटर पतला हो जाएगा तो उसको शेप नहीं दे पाएंगे। तो इस तरह से हमने बैटर को बहुत अच्छे से फेंट लिया है। अब इसको चेक कर लेते हैं। अब एक कटोरी में पानी लेंगे और थोड़ा सा बैटर उसमें डिप करके देखेंगे। अगर ये ऊपर तैरने लगे, इसका मतलब ये है कि बैटर हमारा परफेक्ट फेंटा हुआ है। अब इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट देते हैं और तब तक हम अपनी दही तैयार कर लेते हैं। आधा किलो प्लेन गाढ़ा दही लेंगे, जिसमें 1/4 टीस्पून काला नमक डालेंगे, 2 टेबल स्पून पिसी हुई शक्कर डालेंगे। आप शक्कर अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। अब इसको अच्छे से फेंट कर स्मूथ कंसिस्टेंसी पर ले आएंगे। अगर दही बहुत गाढ़ा हो तो थोड़ा सा पानी या दूध डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लीजिएगा। अब हम इसका एक बहुत ही ख़ास मसाला तैयार करेंगे। 2 टीस्पून भुना कुटा लाल मिर्ची का पाउडर, 2 टीस्पून भुने ज़ीरे का पाउडर और 2 टीस्पून चाट मसाले का पाउडर डालेंगे। हाफ टी स्पून काला नमक डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस मसाले को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब भी आपको दही बड़ा या चाट बनाना हो तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल को मीडियम टू लो फ्लेम पर गरम करेंगे और एक एक करके वड़े को ड्रॉप कर देंगे। गैस का फ्लेम लो कर देंगे।
एक बार में जितने आराम से आ सके उतने डालेंगे। अब इसके ऊपर पानी का छींटा डालेंगे। हाथों को बचाकर बहुत हल्का सा छींटा डालिएगा। इससे होगा ये कि अपने आप ये पलटेंगे। ये हलवाइयों की बहुत ही ख़ास ट्रिक होती है, इसी की वजह से उनके दही बड़े बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी होते हैं। ऑयल का टेम्परेचर मीडियम रखेंगे और हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो वड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको तेल से निकाल लेंगे। एक बोल में हल्का गर्म पानी लेंगे और हाफ टी स्पून काला नमक डालेंगे और सारे वड़े को पानी में डाल देंगे। 10 से 15 मिनट के लिए पानी में छोड़ देंगे। सेकेंड बैच को फ्राई करने से पहले गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे ताकि तेल का टेम्परेचर कम हो जाए। वड़े डालने के बाद पानी के छींटे डालेंगे। पानी के छींटे आराम से डालिएगा ताकि ऊपर ना आए। पानी में भीगते हुए 15 मिनट हो चुके हैं। हल्के हाथ से निचोड़कर सर्विंग प्लेट में रखेंगे। इधर हमने अपना ख़ास मसाला, हरी चटनी और लाल चटनी भी तैयार कर ली है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम इसके ऊपर अपनी बहुत ही क्रीमी और थिक सी दही डालेंगे। दही की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा डालिएगा ताकि ये बड़े अच्छे से कवर हो जाएं दही से। दही बड़े में जो चीज़ें हैं ना, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसके ऊपर जो हमने मसाला बनाया हुआ है वो स्प्रिंकल कर देंगे, साथ ही हरी चटनी डालेंगे। अब हम इसके ऊपर अपनी इमली की खट्टी मीठी सी चटपटी सी चटनी डालेंगे। ये चटनी आप बनाकर फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं, 6 महीने तक ख़राब नहीं होगी। ऊपर से अनार के दाने डालेंगे, जिससे ये काफ़ी प्रेजेंटेबल लगेगा। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो यहाँ पर आलू की भुजिया या सेव जो भी आपको पसंद है अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो अगर आपको यहाँ पर मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो इसका इजहार कर सकते हैं एक लाइक के ज़रिए। तो इस तरह से हमारे बहुत ही सॉफ्ट, जूसी और जालीदार दही बड़े बनकर रेडी हैं। I hope recipe अच्छी लगी होगी। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।